नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज की इस क्लास में फिर हम दुर्ग, राजस्थान के दुर्ग पार्ट सेकंड पर पहुँचते हैं। <clears throat> जैसे कल हमने पाँच दुर्ग के बारे में पढ़ा था, आज की इस क्लास में हम कुछ और दुर्ग के बारे में जानेंगे। जैसे आज की इस क्लास में सबसे पहले हम बात कर रहे हैं सिवाना दुर्ग की। सिवाना दुर्ग जो कि बाड़मेर में है, इसका निर्माण वीर नारायण पंवार ने करवाया था। राजा भोज के पुत्र थे ये वीर नारायण पंवार और ये इसका निर्माण दसवीं शताब्दी में करवाया था। सिवाना दुर्ग जो कि बाड़मेर में है, इसका निर्माण वीर नारायण पंवार ने करवाया था। कौन थे ये? राजा भोज के पुत्र थे। दसवीं शताब्दी में इनका निर्माण करवाया था। इस दुर्ग का प्राचीन नाम कुंभियाना व जालोर दुर्ग की कुंजी भी कहा जाता है। इसको जालोर दुर्ग की कुंजी कौन से दुर्ग को कहा जाता है? सिवाना दुर्ग को। और नेक्स्ट लाइन है इसमें कि मारवाड़ के शासकों की ये शरण स्थली रही है। मार, अब इस तरह का प्रश्न पूछा जा सकता है कि मारवाड़ के शासकों की शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा है? तो दोस्तों सिवाना दुर्ग रहा है। और मारवाड़ के शासकों की संकटकालीन राजधानी भी सिवाना दुर्ग था। गिरी सुमेल युद्ध के बाद राव मालदेव ने इसी दुर्ग में शरण ली थी। गिरी सुमेल का जो युद्ध हुआ था उसके बाद राव मालदेव इसी दुर्ग में आए थे। इस दुर्ग में जयनारायण व्यास को बंदी बनाकर भी रखा गया था। जोधपुर के ये जयनारायण व्यास एक क्रांतिकारी थे, इनको इस जेल में बंदी करके रखा गया था। जयनारायण व्यास को शेर राजस्थान भी कहा जाता है। यह दुर्ग छप्पन की पहाड़ियों की हल्देश्वर पहाड़ी पर स्थित है। छप्पन की पहाड़ियों की हल्देश्वर जो पहाड़ी है उसके ऊपर ये दुर्ग स्थित है। और जैसे सुवर्ण दुर्ग में साकों की बात करें तो यहाँ पर दो साके हुए हैं। कौन-कौन से साके हुए हैं उनको देख लेते हैं। सिवाना दुर्ग में दो साके हुए हैं, कौन-कौन से? एक तो प्रथम साका हुआ है 1310 में, प्रथम साका 1310 में, दूसरा 1582 में। ये दो साके यहाँ पर हुए हैं। अब विस्तृत से जानते हैं कि प्रथम साका में क्या हुआ था और क्यों हुआ था। प्रथम साका जो सिवाना दुर्ग में हुआ था 1310 में हुआ था और सर्वप्रथम 1305 में सिवाना दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। 1305 में आक्रमण किया था। यहाँ का शासक कौन था? सातलदेव था या कान्हड़दे का भतीजा था। ठीक है, इस युद्ध में खिलजी पराजित हुआ था। युद्ध की, युद्ध में खिलजी हार, खिलजी की हार हुई थी। ये युद्ध 1305 में हुआ था। परंतु 1310 में अलाउद्दीन खिलजी ने राजपूत सरदार भावले पंवार, भावला पंवार कहते हैं जिसको, की सहायता से दोबारा आक्रमण किया। तब वीर सातलदेव व सोम वीर गति को प्राप्त हुए थे। इस युद्ध में खिलजी जीत गया था और सिवाना दुर्ग का नाम खैराबाद कर दिया था। यानी कि 1305 में तो खिल, खिलजी जो था, खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, वो सातलदेव से हार जाते हैं, हार जाता है और उसके बाद जो है 1310 में दोबारा उसने भावला पंवार की सहायता से, राजपूत सरदार था एक भावले पंवार, उसकी सहायता से दोबारा आक्रमण किया था। और इस युद्ध में जब ये 1310 में युद्ध हुआ था तो इसमें सातलदेव और सोम वीर गति को प्राप्त हुए थे और ये दुर्ग जीत लिया था खिलजी ने और खिलजी ने इसका नाम बदलकर खैराबाद कर दिया था।
यह युद्ध 1308 में शुरू हुआ था, परंतु खिलजी को 2010 2010 लिखा, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर 2010 नहीं है, गलती से है। 1308 में शुरू हुआ था, लेकिन यहाँ पर 1310 में खिलजी को विजय मिली थी। ठीक है 1308 में युद्ध शुरू हुआ था, दो साल युद्ध चला था और 1310 में खिलजी को इस युद्ध में विजय मिली थी। उसके बाद है अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना के प्रमुख पेयजल स्रोत भांडेलाव तालाब में गोमांस डलवाकर इसे दूषित किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना के प्रमुख पेयजल स्रोत जो है भांडेलाव तालाब, उसमें गोमांस डाल दिया था, जिससे पानी की कमी आ गई। जो वहाँ के शासक थे, वहाँ के लोग थे, उन्होंने इस जल को नहीं पिया कितनी भी प्यास होने के बावजूद, इसलिए वहाँ पर जो है खिलजी की जीत का ये भी एक कारण माना जाता है। द्वितीय शाखा कब हुआ था? सिवाना दुर्ग के द्वितीय शाखा की बात करें तो द्वितीय शाखा पंद्रह सौ बयासी में हुआ था। यह शाखा अकबर के शासनकाल में हुआ था। पहला शाखा तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में हुआ था, दूसरा शाखा जो था अकबर के शासनकाल में हुआ था। इस समय मोटा राजा उदय सिंह का भाई, उसके भाई राम के पुत्र वीर कल्ला कल्याणमल से युद्ध हुआ था। मोटा राजा उदय सिंह का उसके भाई राम के पुत्र वीर कल्ला या कल्याणमल से युद्ध हुआ था, यानी कि चाचा भतीजा का ये युद्ध हुआ था। इस युद्ध में कल्ला वीर गति को प्राप्त हुए तथा वीर कल्ला की हाड़ी रानी ने वीरांगनाओं के साथ जौहर किया था। ठीक है, जोधपुर के शासक राव मालदेव ने सिवाना की व्यवस्था को सुदृढ़ किया था, परकोटे का निर्माण करवाया था। सिवाना दुर्ग के साथ वीर कल्ला राठौड़ रायमल लोत की वीर गाथाएँ भी जुड़ी हुई हैं। तो ये सिवाना दुर्ग के दो साके थे दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम गागरोन के पर। गागरोन का किला, गागरोन का किला ये कहाँ है? ये झालावाड़ में है। ये एक जल दुर्ग है, इसको ओदक दुर्ग भी कहते हैं। इसका निर्माण जो है सातवीं आठवीं शताब्दी में डोडा राजपूत परमार ने करवाया था और यह दुर्ग काली सिंध व आहू नदियों के संगम पर स्थित है। यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि गागरोन का किला किन दो नदियों पर स्थित है? काली सिंध और आहू नदियों के संगम पर स्थित है। यह दुर्ग मुकंदरा की पहाड़ियों पर बना हुआ है और काली सिंध व आहू नदियों के संगम स्थल को स्थानीय भाषा में सामेल जी के नाम से भी जाना जाता है। खींची नामक राजवंश के संस्थापक देवन सिंह अर्क, इनका उपनाम था धारू, ने बीजल देव को हराकर इस दुर्ग को जीता था तथा इसका नाम गागरोन रखा था। गागरोन रखा किसने था? खींची नामक राजवंश के संस्थापक थे देवन सिंह और इनका अर्क धारू उपनाम था। इन्होंने बीजल देव को हराया था और इस दुर्ग को जीता था और इसका नाम गागरोन रखा था।
आगे अगर हम इसके नोट में चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो जेत सिंह संत पीपा, जेत सिंह संत पीपा अचलदास खींची राजवंश के प्रमुख शासक थे। गागरोन दुर्ग का नाम मुस्तफ़ाबाद महमूद खिलजी ने रखा था। सूफी संत हमीमुद्दीन चिश्ती जेत सिंह के समय यहाँ पर आए थे और चिश्ती की समाधि दरगाह इसी दुर्ग में है। चिश्ती की दरगाह का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था और इनकी दरगाह को मीठे शाह की दरगाह भी कहा जाता है। तो यहाँ से भी प्रश्न आता है कि मीठे शाह की दरगाह कौन से किले में है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार यह भगवान श्री कृष्ण के पुरोहित गर्गाचारी के नाम पर गरगराटपुर दुर्ग की भी कहलाता है और यह दुर्ग बिना किसी नींव के चट्टान पर बना हुआ है। इस दुर्ग के अंदर ढेकुली यंत्र उपस्थित है। ढेकुली यंत्र के द्वारा पत्थरों की बौछार शत्रुओं पर की जाती है, यानी कि गोलों की जरूरत नहीं होती, पत्थरों की बौछार की जाती है। जैसे तोप से गोले दागे जाते हैं, वैसे ढेकुली यंत्र से जो है पत्थर दुश्मन की सेना पर दागे जाते हैं। ठीक है, ये बिना किसी नींव के एक चट्टान पर बना हुआ दुर्ग है। उसके बाद दोस्तों बात करें आगे तो इस दुर्ग के पीछे एक पहाड़ी है जिसे गिद्ध कराई कहा जाता है। गिद्ध कराई में राजबंदियों को मृत्युदंड दिया जाता था। इस दुर्ग में संत पीपा की छतरी भी है। संत पीपा की छतरी कौन से दुर्ग में है? तो इस दुर्ग में है। और गिद्ध कराई राजबंदियों को मृत्युदंड देने का एक जगह थी, यहाँ पर ये इस दुर्ग के पीछे है। उसके बाद आगे चले तो इस दुर्ग में <clears throat> बाणवे मंदिर है टोटल, और इस दुर्ग में 100 वर्षीय पंचांग रखा गया है। इस दुर्ग में कोटा रियासत की टकसाल, सिक्के ढालने की जो एक स्थान होता है उसको टकसाल कहते हैं। कोटा रियासत की टकसाल भी स्थापित हुई थी। इस दुर्ग में जालिम कोट है, इसका निर्माण जालिम सिंह झाला ने करवाया था। इस दुर्ग में नक्कार खाना, बारूद खाना और औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा भी है। गागरोन दुर्ग के साक्यों की बात करें तो गार्गो, गागरोन दुर्ग में दो साके हुए हैं। प्रथम साका 1423 में हुआ था, इस समय अचलदास खींची व होशंग शाह के बीच युद्ध हुआ था। और द्वितीय साका 1444 में हुआ था, इस समय पालनसी और अचलदास खींची के पुत्र और महमूद खिलजी के मध्य युद्ध हुआ था, खिलजी युद्ध जीत गया था, ये चौदह वाला। और आगे बात करें इस युद्ध के संबंध में, इस किले के संबंध में, कवि शिवदास गार्डन ने 1423 में अचलदास खींची व हुशंग शाह के बीच हुए युद्ध का वर्णन किया है। और ये कौन सी पुस्तक में किया है? अचलदास खींची वचनिका में किया है। अकबर ने गागरोन दुर्ग बीकानेर नरेश कल्याणमल के पुत्र पृथ्वीराज राठौड़ को दे दिया था और बाद में इसी दुर्ग को जहांगीर ने इसे बूंदी के राजा राव रतन सिंह को दे दिया था।
तो ये हुआ गागरोन दुर्ग। उसके बाद दोस्तों हम चलते हैं जोधपुर और यहाँ पर बात कर रहे हैं मेहरानगढ़ दुर्ग की। मेहरानगढ़ दुर्ग कहाँ है? जोधपुर में। ये एक गिरी दुर्ग है और इसका निर्माण राव जोधा ने करवाया था तेरह मई चौदह सौ उनसठ ईस्वी में। इसकी नींव करणी माता ने रखी थी मेहरानगढ़ दुर्ग की। इस दुर्ग का निर्माण देवताओं, परियों और फरिश्तों द्वारा किया गया था। रुडयार्ड किपलिंग का ऐसा मानना है। दुर्ग का निर्माण देवताओं, परियों और फरिश्तों के द्वारा किया गया। यह दुर्ग पचेटिया पहाड़ी पर स्थित है। किस पहाड़ी पर स्थित है? पचेटिया पहाड़ी पर स्थित है। इस दुर्ग के कुछ उपनाम भी हैं। कौन कौन से? मयूरध्वज गढ़, गढ़ चिंतामणि, चिड़िया टूक, जोधाना, जबरोडगढ़, मिहिरगढ़, सूर्यगढ़ और कागमुखी। ये मेहरानगढ़ दुर्ग के उपनाम हैं। इस दुर्ग में चिलमन शाही पत्थरों से निर्मित जालियाँ हैं जिन्हें नारियों की रक्षक माना जाता है। चिलमन शाही कौन से दुर्ग में है? मेहरानगढ़ दुर्ग में है। उसके बाद इस दुर्ग में जसवंत थड़ा है, महाराजा सरदार सिंह द्वारा निर्मित। जसवंत थड़ा कहाँ है? महाराज इस दुर्ग में है और ये महाराजा सरदार सिंह द्वारा निर्मित है। जसवंत थड़ा को मारवाड़ का ताजमहल भी कहा जाता है। इस दुर्ग में तीन तोपें हैं, एक तो है किलकिला तोप, एक शंभुबाण तोप और एक गजनी खां तोप। शंभुबाण तोप जो है महाराजा अजीत सिंह सरलबंद खान से जीत कर लेकर आए थे। इस दुर्ग के अंदर चामुंडा माता का मंदिर भी है, नागणेची माता और राठौड़ों की जो कुल देवी है उनका मंदिर भी यहाँ स्थित है। इसका निर्माण चामुंडा माता मंदिर का निर्माण राव जोधा ने कराया था और पुनः निर्माण तखत सिंह ने करवाया था। इस दुर्ग में भूरे खां की मजार है, मोती महल है महाराजा सूरत सिंह द्वारा निर्मित, फूल महल है महाराजा अभय सिंह द्वारा निर्मित और चित्रशाला है और इसके अलावा फतेह महल है, कीरत सिंह की छतरी है और धन्ना की छतरी है। ये सारी चीज़ें हैं। चित्रमाला है, फतेह महल है, कीरत सिंह की छतरी है, धन्ना की छतरी है। और इसके बाद आगे करें इस दुर्ग के बारे में बात तो यहाँ पर दोस्तों एक श्रृंगार चौकी भी है, पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय भी है जो कि महाराजा मान सिंह द्वारा निर्मित करवाया गया था। मेहरानगढ़ संग्रहालय पुस्तकालय भी है यहाँ पर। इस दुर्ग में पद्म सागर, रानी सागर दो तालाब भी हैं। इस दुर्ग में चामुंडा माता मंदिर में 30 सितंबर 2008 को नवरात्रों में एक भगदड़ मची थी जिसमें 224 लोगों की मृत्यु हो गई थी 30 सितंबर 2008 को। इस हेतु जस्टिस जसराज चोपड़ा समिति का गठन भी किया गया था। और आगे बात करें तो शेर शाह सूरी ने 1544 में राव मालदेव को पराजित कर कुछ समय के लिए इस दुर्ग पर अधिकार कर लिया था। शेर शाह सूरी ने यहाँ एक मस्जिद का निर्माण भी करवाया था।
तो आज के इन दुर्ग की अपन ने बात की है। आगे अपन बात कर रहे हैं दुर्ग सोनगढ़ दुर्ग की। सोनगढ़ दुर्ग जो कि जालोर में है, इससे इसका निर्माण नागभट्ट प्रथम ने कराया, कराया था। एक प्रतिहार शासक थे ये, और ये बात दशरथ शर्मा एक इतिहासकार हैं, उन्होंने कहा है। और कुछ लोग ये कहते हैं कि धारावर्ष एक परमार शासक थे, उन्होंने सोनगढ़ किला जालोर का ये दुर्ग जो है उन्होंने ये बनवाया था। ये हीराचंद ओझा के अनुसार बात कही गई है। इस दुर्ग के उपनाम की बात करें तो सोनगिरी दुर्ग, सुवर्णगिरी दुर्ग, सोनलगढ़ दुर्ग या जाबालीपुर दुर्ग भी इसको कहा जाता है। यह पश्चिमी राजस्थान का सबसे प्राचीन और सुदृढ़ दुर्ग माना जाता है। सुकड़ी नदी के किनारे पर यह स्थित है और 1311 में अलाउद्दीन खिलजी और कान्हड़ सोनगरा के मध्य यहाँ पर युद्ध हुआ था। इस युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी विजय हुआ था और युद्ध का वर्णन जो है पद्मनाभ द्वारा रचित कान्हड़ दे प्रबंध में हमें मिलता है। और इस युद्ध के बाद खिलजी ने इस दुर्ग का नाम जलालाबाद कर दिया था। ठीक है, उसके बाद आगे बात करें तो इस दुर्ग में राजा भोज परमार ने एक संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया था, जिसे बाद में खिलजी ने मस्जिद बना दिया था। इस मस्जिद को तोपखाना मस्जिद, अलाउद्दीन खिलजी मस्जिद भी कहा जाता है। यहाँ मीठे पानी की दो झीलें हैं, एक तो झालर, एक सोहन। इस दुर्ग में मलिक शाह की दरगाह भी है। इस दुर्ग में परमार कालीन कीर्ति स्तंभ भी है। नाडोल के चौहान राजा कीर्तिपाल ने प्रतिहारों का वर्चस्व समापित, समाप्त करके जालोर में नाडोल के चौहान शाखा की स्थापना की थी। इस प्रकार कीर्तिपाल के वंशज जालोर में सोनगरा चौहान कहलाए थे। आगे बात करें दोस्तों इसमें तो जालोर युद्ध का मुख्य कारण क्या था? खिलजी की पुत्री फिरोजा और कान्हड़ दे के पुत्र वीरम देव का प्रेम प्रसंग था। जालोर दुर्ग जो है वो मेवाड़, जालोर दुर्ग जो है मारवाड़ जोधपुर के राजाओं का संकटकालीन आश्रय स्थल था। इस दुर्ग में राजकोषीय कोष भी रखा जाता था। जालोर दुर्ग का दरवाजा कोई भी आक्रमणकारी नहीं खोल सकता था। हसम निजामी द्वारा रचित ग्रंथ ताजुल नासिर के अनुसार ये बात कही गई है कि जालोर दुर्ग का दरवाज़ा कोई भी आक्रमणकारी नहीं खोल सकता था। तो दोस्तों आज जैसे कि पांच दुर्ग हम डेली पढ़ रहे हैं, तो आज की इस क्लास में पांचवा दुर्ग है हमारा नाहरगढ़ दुर्ग, जो कि आमेर जयपुर में स्थित है। इसका निर्माण जयसिंह ने करवाया था 1734 में मराठों के विरुद्ध रक्षा के लिए। इस दुर्ग का पूरा निर्माण और वर्तमान स्वरूप जो है सवाई जयसिंह ने अठारह सौ सड़सठ में करवाया था। दुर्ग का नाम लोक देवता नाहर सिंह भोमिया के नाम पर नाहर, नाहरगढ़ पड़ा था।
आगे बात करें तो इस दुर्ग का जो नाम है सुदर्शनगढ़ या सुलक्षणगढ़ दुर्ग भी था। इस दुर्ग को जयपुर ध्वजगढ़, जयपुर का मुकुट भी कहते हैं। इस दुर्ग का अन्य नाम मीठड़ी का किला भी कहा जाता है। इस दुर्ग में सवाई माधो सिंह ने, माधो सिंह द्वितीय ने अपनी नौ प्रेयसियों पासवानों के लिए नौ महलों का, एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था। इन महलों का निर्माण विक्टोरिया शैली में करवाया गया है। इस दुर्ग को महलों का दुर्ग भी कहा जाता है। इस दुर्ग की तलहटी में जयपुर के कछवा शासकों की छतरियाँ हैं। इन छतरियों को गेटोर की छतरियाँ भी कहते हैं। इसी दुर्ग में महाराजा जगत सिंह की प्रेमिका रसिक कपूर को कैद करके रखा गया था और नाहरगढ़ दुर्ग राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान है। तो ये आज के दस किले कंप्लीट होते हैं। अगली क्लास में फिर हम और राजस्थान के दुर्गों के संबंध में बात करेंगे। मैं लगभग आपको 40 ऐसे दुर्गों के बारे में इन वीडियोज़ के माध्यम से जानकारी दूंगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में। नमस्कार।